तो दोस्तों, जैसा कि मैं आप सभी लोगों को पिछले कई वीडियोस में ये बात बता चुका हूँ कि भारत और यूएसए काफ़ी ज़्यादा पास आ चुके हैं अपनी जेट इंजन डील को फाइनल करने को लेकर के। और जैसे ही यूएसए ने अपनी जीई कंपनी यानी कि जनरल इलेक्ट्रिक्स, जो कि पहले से हमारे Tejas M K one fighter jet के लिए भी जेट इंजन को डिलीवर करती है और भविष्य में ये हमारे तेजस एम के टू और एमका के लिए जो जेट इंजन है उनको भी डिलीवर करेगी, तो इनको ये अप्रूवल यानी कि ये मंजूरी दे दी गई है कि आप भारत के साथ में मिल करके एक डील को कर सकते हैं, जिसके तहत आप भारत के अंदर जो जेट इंजन है उनको मैन्युफैक्चर करेंगे और साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो टेक्नोलॉजीज़ है उनको भी यहाँ पर शेयर किया जाएगा। तो इसको लेकर के जैसे ही ये अप्रूवल मिली है तो इसके बाद में इस डील को लेकर के जो प्रोग्रेस है ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट हुई है। तो यहाँ पर इसी डील को लेकर के क्या बड़ी डेवलपमेंट देखने को मिली है और इसका भारत के ऊपर क्या इम्पैक्ट रहने वाला है, तो इन दोनों ही टॉपिक के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को ये बात साफ कर देना चाहता हूँ कि यूएसए की सरकार ने अपनी कंपनी जीई को ये फाइनल अप्रूवल दे दिया है कि आप भारत के साथ में इस डील को लेकर के आगे बढ़ सकते हैं और इसी को लेकर के जो जीई कंपनी है वे अमेरिकी सरकार के सामने अड़े हुए थे। तो फाइनली इसको लेकर के एक जो ऑफिशियल अप्रूवल है वो यहाँ पर मिल चुका है। इसके बाद में अब एक जो बड़ा स्टेप होगा वो ये होगा कि भारत और यूएसए दोनों मिलकर के इस जेट इंजन डील को लेकर के जो फाइनल एमओयू है उसको साइन करेंगे, जिसके बाद में भारत पहले फेज में सौ के आसपास जीई के F four one four engines को खरीदेगा और इनकी जो असेंबली है उसको लोकल असेंबली के तहत भारत के अंदर किया जाएगा। साथ ही साथ जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग है उसके चलते इस इंजन के अंदर जो स्वदेशी कंपोनेंट है यानी कि इंडियन ओरिजिन के जो कंपोनेंट्स है तो इनकी मात्रा को बढ़ा करके साठ परसेंट के आसपास का किया जाएगा। और जैसे जैसे यहाँ पर टाइम बीतेगा तो इस गैप के चलते ये जो मात्रा है इसको साठ परसेंट से बढ़ा करके सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास कर दिया जाएगा। यानी कि लगातार भारत इन इंजन के अंदर अपने जो खुद के कंपोनेंट्स हैं उनको ऐड करता जाएगा। इसी के साथ में जीई का भारत को कुछ स्पेशल ऑफर है कि इसके अंदर वे खास टाइप के जो मटेरियल्स है उनका इस्तेमाल करके देंगे, जिससे कि इसका जो हॉट कोर सेक्शन है वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट को यहाँ पर सहने में सक्षम होगा। साथ ही साथ कूलिंग सिस्टम को लेकर के और ज़्यादा इन्हेंसमेंट को किया जाएगा, जो फ्यूल कंजप्शन है उसको कम करने की कोशिश की जाएगी और भविष्य में इस इंजन के अंदर इतना पोटेंशियल रहेगा कि इसको अपग्रेड करके हम लगभग इसकी जो थ्रस्ट है उसको अट्ठारह परसेंट के आसपास बढ़ा सकते होंगे और जो टोटल थ्रस्ट है उसको थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास बढ़ाया जा सकता होगा, जिसके कारण इस इंजन की जो टोटल थ्रस्ट है वो हमको एक सौ तीस किलो न्यूटन के आसपास देखने को मिल सकती है, जहां पर पहले फेज में इसको बढ़ा करके अट्ठानवे किलो न्यूटन से एक सौ सोलह किलो न्यूटन के आसपास किया जाएगा और एक सौ सोलह किलो न्यूटन के ऊपर अपग्रेड करने के बाद इसको डायरेक्टली भारत 130 किलोन्यूटन के आसपास कर सकता होगा। तो इस प्रकार का एक जो खास ऑफर है वो भी यहाँ पर यूएसए ने भारत के सामने रखा है। तो इसी के साथ में अगर आप भारत की जेट इंजन की रिक्वायरमेंट को देखते हैं तो ये लगभग 1000 जेट इंजन के आसपास की है। और भारत और यूएसए जब इस डील को करेंगे तो शुरुआती फेज में जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया कि केवल 100 इंजन्स को खरीदा जाएगा, साथ ही साथ आवश्यकता अनुसार ये जो नंबर है ये बढ़ करके 200 से लेकर के 300 के आसपास हो सकते हैं और इससे ये कहीं ज़्यादा आगे भी जा सकते हैं। बाकी इस डील के चलते भारत की 500 से लेकर के 600 जो एमएसएमई कंपनियां हैं तो इनको डायरेक्टली बेनिफिट होगा और ये डायरेक्टली इस पूरे प्रोग्राम और इस पूरी डील में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जिसके चलते भारत के अंदर जेट इंजन को लेकर के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी डेवलप किया जाएगा और हमारे देश के अंदर आप सभी लोगों को ऐसी स्किल्ड लेबर भी देखने को मिलेगी जिसके पास ये एक्सपीरियंस और साथ में ये स्किल्स होंगी कि कैसे एक जेट इंजन को असेंबल और साथ में मैन्युफैक्चर किया जाता है। लेकिन इससे पहले अगर आप रशियन AL-31 engine को देखते हैं तो वहाँ पर भी भारत का यही केस है। हम इनके AL-31 engine को स्क्रैप से यानी कि 0% से खुद के ही देश में बनाते हैं। यहाँ तक कि इसके अंदर जिन रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जाता है तो वे जो रॉ मटेरियल्स है उनको भी अब भारत ने खुद के देश में बनाना शुरू कर दिया है। तो इस प्रकार की जो सफलताएं हैं ये भारत ने रशियन इंजन के साथ में हासिल की और इसी प्रकार की प्रोग्रेस आप सभी लोगों को भारत और यूएसए की ये जो डील है इसके चलते दिखाई देगी। तो इसी के साथ में भारत और यूएसए कई और प्रोग्राम के ऊपर भी साइन कर सकते हैं, जिसमें हम इनसे 30 की संख्या में MQ-9B drones को खरीद सकते हैं। FA-18 को लेकर के एक जो बड़ी डील है वो भी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। हालांकि इसके चांसेस कम है, लेकिन फिर भी आप सभी लोग इसको यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और दोनों देशों का जो पोटेंशियल है डिफेंस को लेकर के वो इसी साल 25 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास का है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।